दोस्तों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। यह कहानी उन लोगों के लिए है जो ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं। बहुत समय पहले एक लकड़ियों का व्यापारी हुआ करता था। उसके यहाँ बहुत सारे मजदूर काम करते थे। उस व्यापारी के पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, फिर भी वह अधिक लाभ के कारण मजदूरों पर बहुत अत्याचार करता था। एक दिन उसके दो मजदूर आपस में बात कर रहे थे कि गाँव के जंगलों में एक जादुई पेड़ है, जिसे काटने जाओ तो वह मनचाही चीज़ें हमें दे देता है। व्यापारी ने मजदूरों की यह बात सुन ली और उसने मजदूरों को कहा कि कल तुम्हारी छुट्टी है, कल मैं जंगलों में लकड़ी काटने जाऊँगा। अगले दिन व्यापारी ने बहुत सारे पेड़ काटे और अंतिम पेड़ को जैसे ही वह काटने वाला था, उस पेड़ से अचानक एक आवाज़ आई कि आप मुझे मत काटिए, यह मेरा घर है। व्यापारी ने बोला कि लकड़ी काट कर मैं पैसे कमाता हूँ, जिससे मेरा घर चलता है। तब पेड़ ने बोला, आप मुझे छोड़ दो, बदले में आप जो भी मुझसे मांगोगे मैं आपको दे दूँगा। व्यापारी मन ही मन बहुत खुश हुआ। उसने कहा, मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए। पेड़ ने बोला, ठीक है, मैं आपको पैसा दे दूँगा, पर बदले में आपकी सबसे करीबी चीज़ आपसे दूर हो जाएगी। व्यापारी मन में सोच रहा था कि मेरी पत्नी मेरे सबसे ज़्यादा करीब है, अगर वो मुझसे दूर हो जाएगी तो मैं एक नौकरानी रख लूँगा काम करने के लिए। यह सोचकर उसने बोला, ठीक है, आपको जो चाहिए रख लो, बदले में मुझे ढेर सारा पैसा दे दो। जब व्यापारी घर पहुँचा तो उसे वहाँ उसकी बीवी नहीं मिली। अब व्यापारी को इतना सारा पैसा मिल गया था कि उसने काम करना बंद कर दिया। दिन गुजरा, रात गुजरी और धीरे धीरे पैसा खत्म होने लगा। व्यापारी ने सोचा, चलो फिर से पेड़ से पैसा लेके आते हैं। उसने नौकरानी से बोला, मैं आता हूँ पैसे लेकर और मजदूरों के साथ निकल पड़ा। उसने उस पेड़ से बोला, मुझे संसार के सबसे मूल्यवान रत्न चाहिए। पेड़ ने बोला, ठीक है, बदले में मैं तुम्हारे दोनों पैर ले लूँगा। व्यापारी ने सोचा, मेरे पास इतना पैसा है और सेवा के लिए नौकर है, मुझे पैरों की क्या ज़रूरत है। उसने पेड़ से कहा, ठीक है, आप मुझे मूल्यवान रत्न दो, बदले में मेरे पैर ले लो। अब व्यापारी चल नहीं सकता था, लेकिन लालच के कारण वह अंधा हो चुका था। इन रत्नों के कारण उसकी लालच बढ़ गई। वह फिर पेड़ के पास गया और बोला, मुझे एक महल और राज की गद्दी चाहिए। पेड़ ने बोला, ठीक है, बदले में मैं तुम्हारे दोनों हाथ ले लूँगा। व्यापारी ने कहा, मेरे पास इतने सारे नौकर हैं, मुझे हाथों की क्या ज़रूरत है, आप ले लो। पेड़ ने कहा, ठीक है। अब व्यापारी नौकरों के ऊपर बैठकर अपने राज्य पहुँचता है। वहाँ उसकी नौकरानी को उसकी गद्दी पर देख बोलता है कि तू मेरी गद्दी पर क्या कर रही है, चल उठ इधर से भिखारन। फिर नौकरानी ने बोला, तेरे पास ना हाथ है और ना पैर, असली भिखारी तो तू है। और सैनिकों को आदेश देती है कि व्यापारी को नगर से दूर फेंक आओ। अब व्यापारी के पास ना तो हाथ होते हैं और ना ही पैर। वह यह सोचता है कि मेरे पास सब कुछ था, लेकिन मैंने अपनी लालच से सब कुछ गंवा दिया। तो दोस्तों, हमने इस कहानी से क्या सीखा कि हमारे पास जितने साधन हैं, हमें उन्हीं से खुद को आगे बढ़ाना चाहिए। यदि लालच के चक्कर में पड़ गए तो व्यापारी के जैसे औंधे मुंह गिरोगे। दोस्तों, अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।